वाला काम हमारे उपर छोलियेBenी यह आपके बसकी बात नहीं दिनको हम परसाई करेंगे भगवार रामने का नहीं लक्षमण सीता को लेकर गुफा में तुम जाओ लक्षमड जी ने का थीया हम कैसे जाएं भगवार रामने का लक्षमड अगर सीता को लेकर गुफा में हम जाएंगे तो दुनिया के भाई यही कहेंगे राम से बड़ा स्वार्थी दुनिया में कोई नहीं है पत्नी को लेकर गुफा में चले गए और लक्षमड ऐसे भाई को 14 हज्याव राख्षसों के पीज में छो भागवान राब धनुस बान निये मुश्कुराते खड़े हैं भागवान का स्वरूप यह खड़ा है लेकिन ये नाकान नहीं काता है और कांटा दूसरा है इससे छोटा है वो मेरा नाक कान काटा है यह बड़ा वाला है उसको भगा दिया है खर्दूशन ने कहा बहन चिंता मत करो अभी पकड़ कर जब इसको मारेगे देखता है भगवान सुरी राम नीचे शे उपर देखो राम जी का रूप कितना सुंदर है जब देखता है तो खर्दूशन सुपनखा शे कहता है बहन यहीं ना काट काटा जो परगार का आओ यह नहीं काटा इसका छोटा बहा है लेकिन यह कहा था कि काटा अच्छा मंत्री को पुलाया खर्दूशन मंत्री मेरा संदेश लेकर इस नौजमान के पास जाओ मंत्री ने कहा आपका संदेश क्या है खर्दूशन ने कहा मंत्री मैं पूरे लोग में भ्रमर किया हूँ लेकिन ऐसी सुन्दर दयास तक नहीं देखे जीते हाते हमकेते अहाम भरी जनम असुन हुआ सभाई देखिय नहीं अस सुन्दर दाई खर्दूशन ने कहा मंत्री मैं मानता हूँ कि मेरे बहन की नाकान काटा है मैं मानता हूँ इतना सुन्दर हूँ मंत्री ने का है आपके बहन की नाकाम कटी है हमारे गरज रहा है अब भगवान हाथ जोड़ कर बोल रहे हाँ हाँ बोल भीया क्या बात है मंत्री ने का हाँ भीया मत करो इम्मुस्कुराओ मत तुम्हारी सुन्दरता देखकर मेरे राजा प्रसन है बहुत गदगद है तुम अपनी पत्नी मेरे राजा को दे कर यहां से भाग जाओ तुम्हारा रूप देखकर मेरे राजा प्रसन है भगवान राम ने का हाँ मंत्री इह राजासाहब सुपनकाले खळए हो 14,000 सेना है एक मिनट नहीं ठीकोगे भगवार राम ने कहा मंत्री मेरा संदेश ले जाओ अपने राजा को सुना दो मंत्री ने कहा संदेश बाजी मत करो मर जाओगे बड़ी लंबी सेना आई है और सबस्त्र सस्त्र से सुसंजित है भगवार राम ने का मंत्री संदेश लेकर जाओगे कि एक सजन बोले महराज सुपनखा करना कान कट गई कहा गई हमका तोरे घरवां वैठी कहां गई कि तरे लोग सुपनखा का मोबाईल रात दिन है खंधाई है कहां भजाओगे शजनो देखलो भगवार राम ने कहा मंत्री जाकर अपने राजा से कह दो मेरा संदेश सुना दो मंत्री ने कहा बोलो क्या संदेश है भगवार राम ने कहा अरे हम छत्री मैं भारत कह ठाकर हूं और नौजवान ठाकर हूं जाओ मंत्री बोल दो अरे हम छत्री म्रिग यापन करही तुम ते खल म्रिग खोजत भी रही अरिपुभलवंत अदेख नहीं डरही एक बार काल हुसन लरही अगर काल भी आ जाए तो भारत का नौजवान ठाकुर काल से भी लड़ने के लिए तैयार हो जाता है यह राच्छस दिखा कर हमको दरवारे हो अगेली खड़े हो और गरज भुच देज रहे ओ अकेली कड़े हो गरज बहुत दीज रहे हो भगवानराम ने पहत्तों लोगों के लिए हम अधेले काफी हैं अकेली काफी है जाओं मंत्री ने का जा रहा हूं मंत्री जब जाने लगा तो भगवान राम मंत्री को बुलाए एक संदेश और लेते जाओ मंत्री ने का अब क्या है अब कौन सा संदेश है मांध्यम से भाव दे रहा हूं राम जी सब कुछ क्या देते हैं अब दो चीज क्या नहीं देते पित्रिपद दीन हो महराज स्रीत सरथ को कौशिला को दीन हो पूझ्य पद महदारी को गुरुवर पसिष्ठ जी के चरणन में माथ दीन हो हाथ दीन हो नाथ दवजन गदुलारी को अन दीन हो तन दीन हो सब कुछ दीन हो न दीन हो पीठ सत्रू को न दीठ पर नारी को दुस्मन को कभी पीठ नहीं दिखाया अब पराई नारी को कभी आँख नहीं दिया जाओ अपने राजा से कह दो मैं लड़ने के लिए तयार हूँ मंत्री आया खर्दूसण के पास महराज आप तो रूप देखकर प्रसन हो अउ तो गरज रहा है लड़ने के लिए एक दम तयार है खर्दूसण ने कहा राक्षसों से चौदा हजार राक्षस आये अस्त्र सस्त्र लेकर तो खर्दूसण राक्षसों से बोला चारो तरफ से घेर लो अगेर करके पकड करके खाड आलो खतम कर दो चारो तरफ से राक्षस राम जी को घेर ली अजैसे धावा बोलने चले भगवान बड़ा खतरनाग बाण मारे माताओ भणो भाईयों आपस मेही राम देखने लगेगे यह राम है मारे डालो यह राम अपसा ही है और राम जी खड़े है धनुस बाण लिगे गोस्वामी जिलक्रे मही बरत उठी भट भीरत लरतन अकरत माया यति धनी असूर डरत चौद हस हस प्रेत अभी लोग एक यवद धनी सूरमूनी सभय अति देखि माया अनाथ यति को तुक करो अदेखनी परस पर राम करी संग्राम रिपूत लाला रिमरो देखा हैं पर राव खड़ा मारो सब देखकर मर गए राम जी धनुस बाण लिए खड़े सज्जनों कहने का मतलब हमारा यह यह भगवान का सुरूप है राक्जिकर प्रसन्न हो जाएं कोई आस्चर्ज नहीं आज उसी रूप को देखने के लिए अब देखी हम नाया जाएंगे अब तीनों लोग बरदान देने आ रहे हैं बीधि हारी हारा बीधि प्रम्भा हारी पुष्णों हारा संकर अरे बीधि हारी हारे अपन पादेखी हैं आप आपाला मनु सत्रूपा मन में सोचे हैं ने इनका नाम ले रहा हूं ने इनका भजन कर रहा हूं ने इनका ध्यान लगाया हूं ये फाल तु बीच में आकर टांग मार रहा हूं राजा मनु से कुछ लोगों ने पूछा प्रभ्भा से माग लो संकर्जी से माग लो रो विश्णू प्रगठ होते हैं संभु विरंचि दिसो भगवाना उपजय ही जासुवं सते नाना ऐसे उप्रभु सेवक पसयह ही अभगति हे तु लीला पनुगह ही अईसे भगवान से मागूँगा जिसके एक एक रोम से हज्जारो ब्रमभा संकर विश्णू प्रगठ होते हैं एक बात और सुलो संकर भगवान नहीं विश्णू भगवान नहीं अईसे भगवान ध्याना यह उस्ची दानेंद भगवान जिसका कोई रूप नहीं है और जिसका सबुप नहीं है प्रम्भा विष्डु महेश आते हैं जाते हैं मांगलो मांगलो परंभरुहि परंभरुहि कुछ नहीं मांगते हैं अच्छा एक बार बताओ अभी अगर प्रम्भागी इसी सेट्धु भी बरदान हो तो देवों करें यह तो बड़े भारी लिष्टे दे रहा है हम मनु की संतान हैं प्रमभाबिसुरु महेश बार बार आते हैं मागो बरदान मागो बरदान लेकिन नहीं भाग रहे हैं जर्चनों, यहां हम मनु की संतान पूजा कम करते हैं मागते जादा, कैसे पूजा सफल होगी, अब मैं आपका चादा समय नहीं लेना चाहता हूँ, मैं भगवान को प्रगट करना चाहता हूँ अजुद्या में नहीं, मथूरा बरंदाबन में नहीं, भगवान को नयमिशारणिय में प्रगट, सबसे पहले भगवान नयमिशारण में आये, अब किस रूप में आये, जिस रूप में अजुद्या आये थे, उसी रूप में पहले नयमिशारणिय में प्रगट हुए, आप पिचार करिए अब सच्चिदानंद भगवान प्रम्भा विश्डु महेस सारे देवी देवता सब भगवान सच्चिदानंद की प्रार्धना किये इस्तुती किये प्रभू आप मनाईए नहीं तो मनुसत रूपा के तपस्या के तेज से समनष्ट हो जाएंगे आप चल करके म पोले आप लोग अपने अपने लोग में इस्थित हो ये मेरा भक्त है मुस्सी मानेगा मैं मनाऊंगा मैं चल रहा हूं ना अब भगवान आ रहे हैं राजा मनु दर्शंत्राप्त करेंगे सतरूपा प्राप्त करेंगी आप लोग भी यहां बैठे हो भाव से वैठना मांगु मांगु परभाइन भावानी अपरम कमीर कृपामृत सायनी मागोबर्दा मागोबर्दा ध्यां से सुनना सक्चितानंद भगवान की पाणी जम मनु और सतरूपा के कान के अंदर से सरीर में प्रविश्की तो हिरिष्ट पूष्ट चमत कान देखो माणी का अरे रिष्ट पूष्ट अतनु भये सुहाए अमान हुआ वही अभवनते आए भगवान की पाणी जबंदर गई नहीं दोनों जिसके हड़ी का पता नहीं था मांस का पता नहीं था भीमक सरीर खालिया था उसका सरीर ऐसा सुन्दर दोनों पति पतनी का बन गया रिष्ट पूर्ष्ट एकदम सतरूपा राजकुमारी की तरह लगने लगी और राजा सतरूपा राजा मनु को देखने लगे महरानी बहुत शुन्र लग रही हो एकदम राजकुमारी सतरूपा ने का आपध्तों राजकुमार लग रहे हो हड़ी का पता नहीं था यह कैसे चमतकार हुआ अब दिढ़े राजन माएंगू माएंगू मागू बरता राजा मनु राजा मनु ने कह किसे मागू मागू किसे सामने तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है किसे मागू अगर देना चाहते हो तो सामने आओ नहीं तो अपना रस्ता पकली क्योंकि मैं तपस्या किया हूँ तो दर्सन पाने के लिए कि बार-बार कह रहे हैं मागो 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 मैं खजाना, सिंधासन, राजबाठ सब को छोड़ करके मैं तपस्या कर रहा हूँ मेरे तपस्या का लक्ष है आपका धर्सन प्राप्त करना अगर आपको कुछ देना है तो पहले मेरे सामने आई नहीं तो मैं कुछ नहीं लागूँगा मेरे सामने आई भगवान ने कहा मैं सामने कैसे आई मुझको सामनी ले आना चाहते हो तो मेरे भग्त जैसा कहते हैं मैं वैसा रूप बना करके सामने आजाता हूँ भग्त कहते हैं सुवर बन जाओ तो मैं सुकरावतार धारण कर लेता हूँ भग्त कहते हैं मचली बन जाओ तो मैं मच्शावतार धारण कर लेता हूँ भग्त जैसा कहता है मैं वैसा ही रूप धारण करके सामनी आ जाता हूँ शज्जरों भगवान ने कहा राजम बताओ मैं कौन सा रूप लेकर तुम्हारे सामनी आओं राजा मनु ने कहा मैं बता रहा हूँ मेरे ठाकुर जो स्वरूप बससिव मन माहित प्रश्जरों अच्छा आप लोग कहोगे संकर जी के हिर्दे में कौन सा रूप है काग भुसुंदी जी के हिर्दे में कौन सा रूप है अगर तुम स्वरूप निर्धारित कर दिया तो राजन मैं तुम्हारे सामने आ रहा हूँ अब भगवान निशारणी में राजा मनु और सत्रूपा के सामने प्रगठ होने जा रहे हैं अरे भगत बचल सावधान हो जाओ भगवान आ रहे हैं अरे भगत बचल प्रभुक्रिपान निधाना अभिश्वपास प्रगठे भगवाना ओ भत्रचल भगवान के भगवाना सुनो कंपा एक घाठ पर कथा चले भगत बचल कौन घाठ है प्रभुक्रिपान निधाना कौन घाठ है विश्वपास को जी हो रहे हैं अक्कम पढ़े लिखे लोग भी इस राम कथा में इस मानस क्रंथ में दुपकी लगा रहे हैं आनंद प्राप्त कर रहे हैं यही मानस क्रंथ की विशेष्टा है मताओं भणों भाईयों अरे भगत दब बच्छले अपर